तो कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि distillation क्या होता है, distillation का प्रोसेस कैसे किया जाता है, distilled water जो होता है उसका use कहाँ किया जाता है। तो बिना स्किप के वीडियो में अंत तक बने रहें, जिससे आपको distillation और उसका प्रोसेस अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषा में हम देखेंगे, और अगर आपको इसका नोट्स चाहिए तो आप हमको इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हैं, हम आपको नोट्स प्रोवाइड कर देंगे। ठीक, तो देखिए सबसे पहले distillation जानते हैं, distillation होता क्या है। ठीक, distillation is the process in which distilled water is made by removing ion from normal water. ठीक, क्या होता है, देखिए क्या होता है, आसवन वह प्रक्रिया है जिसमें सामान्य पानी से आयनों को निकालकर, किसको निकालकर, आयनों को निकालकर आसुत जल बनाया जाता है। Distillation एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, आयंस को जो नॉर्मल water में आयंस प्रेजेंट होते हैं उनको क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं। रिमूव करके क्या बनाया जाता है, आसुत जल यानी distilled water बनाया जाता है, उसी को बोलते हैं distillation. या अब जो प्रोसेस होता है distilled water बनाने का वही कहलाता है हमारा distillation. ठीक, अब distillation करने का जो प्रोसेस होता है वह टू टाइप का होता है। देखिए, there are two types of distillation. ठीक, पहला है लेबोरेटरी इंस्ट्रूमेंट, ठीक, और दूसरा है स्टेनलेस स्टील। इसमें मेथड जो है वो वेपोराइजेशन यानी वाष्पीकरण के थ्रू क्या होता है, distillation का प्रोसेस होता है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं लेबोरेटरी इंस्ट्रूमेंट के थ्रू distillation का प्रोसेस कैसे किया जाता है। ठीक, तो देखिए सबसे पहले हम इसका डायग्राम देख रहे हैं। तो देखिए डायग्राम, ये है इसका लेबोरेटरी इंस्ट्रूमेंट का डायग्राम। देखिए डायग्राम में आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले यहाँ पे ये बर्नर है। बर्नर के थ्रू क्या करते हैं, ये सबसे पहले हम ये फ्लास्क में, इस फ्लास्क में ये जो फ्लास्क दिख रहा है इसमें हम नॉर्मल water लेते हैं। Water लेने के बाद बर्नर के थ्रू हीट करते हैं। हीट करते हैं, जब water क्या होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर वेपोराइज्ड होने लगता है, तो जो वेपर है वो क्या होता है, वेपर कंडेंसर के साइड में आने लगता है, कंडेंसर के थ्रू नीचे आने लगता है, इधर आने लगता है। इस साइड में देखिए जिस तरफ मैं रो बना रहा हूँ इधर आने लगता है। तो कंडेंसर में जब जाता है वेपर तो क्या होता है, वहाँ पे देखिए कोल्ड सरफेस आपको दिख रहा होगा, water आउट लिखा हुआ है, लिखा है ना, ये water यहाँ पे क्या होता है, कंडेंसर में water रहता है, ठंडा पानी रहता है, जिससे क्या होता है जो वेपर होता है वो water में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। इसके बाद हम ये रिसीविंग क्या है, रिसीविंग फ्लास्क है। इस रिसीविंग फ्लास्क में क्या करते हैं, लिक्विड को कन्वर्ट कर मतलब कलेक्ट कर लेते हैं। वही हमारा क्या कहलाता है, distilled water कहलाता है, जिसमें आयंस एक भी नहीं रहते हैं। आयंस को रिमूव करके क्या वो बनाया जाता है, distilled water बनाया जाता है। अब देखिए इसका प्रोसेस। ठीक, देखिए सबसे पहले इसका हम प्रिंसिपल जानेंगे कि इसका प्रिंसिपल क्या होता है। हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में देखेंगे। तो देखिए, water which is vaporized at 100 degree Celsius, there the vapour converted into liquid by going the cold surface, presence ion stop in flask through the vapour water molecule collect in a container is called distilled water. ठीक, अब हम इसको हिंदी में देखेंगे। देखिए, पानी जो 100 डिग्री सेल्सियस पर वाष्पीकृत हो जाता है, वहाँ वाष्प ठंडी सतह पर जाकर क्या होता है, वहाँ वाष्प ठंडी सतह पर जाकर द्रव में परिवर्तित हो जाता है। किसमें परिवर्तित हो जाता है? ये द्रव में परिवर्तित हो जाता है। उपस्थित आयन फ्लास्क में रुक जाते हैं। वाष्प के माध्यम से पानी के अणु एक पात्र में एकत्रित हो जाते हैं, जिसे आसुत जल कहा जाता है। क्या होता है, वाटर जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस पर क्या होने लगता है, वाष्पीकृत होने लगता है, यानी हीट होने लगता है, उबलने लगता है। फिर वो जो वेपर है, वेपर कहाँ पे जाता है, कंडेंसर में जाता है। वहाँ पे उसको कोल्ड सरफेस दिखता है। कोल्ड सरफेस में जाके वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। फिर उसी लिक्विड को हम क्या करते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं रिसीविंग कंटेनर में। उसी को क्या बोला जाता है, उसी को बोला जाता है distilled water. अब देखिए इसका प्रोसेस कैसे कैसे किया जाता है उसको देखेंगे हैं। देखिए प्रक्रिया, देखिए प्रक्रिया में सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम first of all take a clean instrument and set it according to the procedure. क्या करते हैं, सबसे पहले एक साफ उपकरण लें और उसे विधि के अनुसार सेट करें। क्या करते हैं, साफ उपकरण लेते हैं, इसके बाद उसे विधि के अनुसार, प्रोसीजर के अनुसार क्या कर लेते हैं, सेट कर लेते हैं। The liquid to be distilled is taken in a distillation flask. आसुत किए जाने वाले द्रव को आसवन फ्लास्क में लिया जाता है, यानी जिस पानी को हमको क्या करना है, distilled water बनाना है, उसको हम क्या करते हैं, distillation फ्लास्क में ले लेते हैं। ठीक, इसके बाद है a thermometer is attach to the top of the flask due to which the temperature remains control and there is a container, uh, condenser installed on the side which cools the vapour and turn in it into water. क्या होता है, फ्लास्क के शीर्ष पर एक थर्मामीटर लगा होता है जिससे तापमान नियंत्रित रहता है और साइड में एक कंडेंसर लगा होता है जो वाष्प को ठंडा करके पानी में बदल देता है। देखिए फ्लास्क के ऊपर में मैंने आपको दिखाया, ये देखिए डायग्राम में, ये देखिए ये डायग्राम है। यहाँ पे देखिए फ्लास्क के ऊपर में एक थर्मामीटर लगा हुआ है, दिख रहा होगा आपको। फ्लास्क के ऊपर में ये है थर्मामीटर, थर्मामीटर लगा हुआ क्या करता है, टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। जैसे 100 डिग्री सेल्सियस पर उबालने लगा, उसको क्या करता है, मेंटेन करके रखता है। ठीक, ये थर्मामीटर लगा होता है जो क्या करता है, तापमान को मेंटेन करके रखता है, ठीक, जिससे तापमान नियंत्रित रहता है। और साइड में एक कंडेंसर लगा होता है जो वाष्प को ठंडा करके पानी में बदल देता है। मैंने आपको दिखाया कंडेंसर में वाटर होता है जो, जो क्या करता है, जो वेपर को लिक्विड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक। अब देखिए after that, after that when the liquid is heated in the flask the liquid start converted into vapour. उसके बाद जब तरल को फ्लास्क में गर्म किया जाता है तो तरल वाष्प में परिवर्तित होने लगता है। इसके बाद क्या होता है, जैसे ही हम क्या करते हैं, जो तरल होता है, जो लिक्विड होता है, किसमें, distillation फ्लास्क में जो लिक्विड होता है, जैसे उसको हीट किया जाता है वो वेपर में कन्वर्ट होने लगता है। किसमें, वेपर में कन्वर्ट होने लगता है, ठीक। अब देखिए after that the vapour gets converted into liquid, ठीक, लिक्विड इन द कंडेंसर। उसके बाद वाष्प कंडेंसर में ठंडे तरल में परिवर्तित हो जाते हैं। मतलब क्या होता है, जो वाष्प है वो ठंडे तरल में यानी पानी में क्या होता है, परिवर्तित होने लगता है, लिक्विड में परिवर्तित होने लगता है। After that the liquid is collected in receiving container. उसके बाद तरल को प्राप्त करता कंटेनर में एकत्र कर लेते हैं। रिसीविंग कंटेनर में क्या करते हैं, उसको कलेक्ट कर लेते हैं। उसी को क्या बोला जाता है, distilled water बोला जाता है। इस प्रकार सामान्य जल से आसुत जल बनाया जाता है। In this way distil water is made from normal water, ठीक। अब हम इसका यूज़ जानेंगे कि distilled water का यूज़ कहाँ कहाँ पे किया जाता है, ठीक। तो देखिए distilled water का यूज़ सबसे पहले तो लैब में किया जाता है, उसका distilled water का यूज़ कार बैटरी में किया जाता है। Distil water use in use in pharma industry, यानी दवाइयों को बनाने के लिए distilled water को प्रयोग में लाया जाता है। तो अगर आपको आज का वीडियो हमारा समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि इसी तरह के वीडियो हम आप लोग के लिए डेली प्रोवाइड करते रहेंगे। Thank you.